हेलो दोस्तों आज हम जानेंगे कि जीमेल से जो डिलिट हो जाते मेंसे उसको हम कैसे बापस ला सकते हैं जैसे क्योंकि में साथ भी एक वार ऐसे ही हुआ था मेरा भी एक इनुका साइम्मेंट मैंने जमा करा था उस पर और वो टिलिट हो गया था मैं और मुझे उसकी जरूरत थी तो मैंने यूट्व पे वीडियो देखा इस रिलेटेड तो मुझे मिला लेकिन प्रॉपर जानकारी मुझे नहीं मिली वहां से भी तो फिर जैसे भी जानकारी मिली तो उसको मैंने सेट करा और अपने दिमाग अपना आइडिया लगा के उसको अपने कोडिंग जा चा तो मैंने किया कि कैसे मिलता है डिलिट हुआ मैसेज चीमल पर चलो देखते हैं इमेल खोलूँगी यह खोल दे आमने यहां पर मैं देखूंगी यहां पर मैं सेटिंग में जाओंगी सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग में जाओंगी मैं यहां से यह गई है सेटिंग में ठीक है जो भी तुमारा अकाउंट हो उस पर जाना है उस पर जाने के वाद जो है जो देसलेट करना यहां पर मैंनेorg तुमें में जो तुम्हारा मेसेज है बस वो याद होना जिए कि तुम्हारा वो कौन से टाइं मतलब होगा मतलब जिस दिन का वो मैसेज होगा आज के दिन के बीच जितने वी डे हुए हैं ना डे को जोड़के याँ पर सक्सलेट कर लो जितने वी दे हुए मान चलो आज से लेके मान चलो जनवरी कुछ भी मान चलो जनवरी का महिना था अटने धिन दिन ऑगय। उतने दिन जोड़के कि यहां सेट सेट कर दिने जो करना है, सेट नी करना के आधा, authentic महीन है। अगते उतने मेंने का देट एंग किसे दिन के दूए हुद कि इनगे, किस साल हो ठीए अगर पता होगा तो तो मैं ओम में वो मेसंज मिल जाएगा तो नगे वापस शक्राइब इस अगाय यहे तो एक दो दिन देखना पड़े अध्य क्योंकि मेने भी इसको श्छाइड कर दिया था इसके बाद देखा तो नेक्स दिन था तो ऐसे ही सलेट करने के बाद एक दो दिन वेट करना आ जाएगा वो मैंसर डिलीट हुआ धन्यवाद क्योंकि मैंने तो ऐसे ही किया था